अलो गैस वेलकम बैक टू माई चानल दोस्ता इस वीडियो में आप देखेंगे एलेक्ट्रिकल इंट्रिव्यू कोशन और आंसर रिलेटेड टू ट्रांस्वामर आगे जो एना मैं बहुत सारे वीडियो अपलेट करने वाला हूँ एलेक्ट्रिकल इंट्रिव्यू कोशन के रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक्स के ओपर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ आगे तो गैस मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजे एसे ही जो एना बहुत सारे इंट्रेस्टिंग वीडियो जल्दी मैं अपलोड करने वाला हूँ तो गैस इस वीडियो में हम देखेंगे एलेक्ट्रिकल इंट्रिव्यू कोशन से रिलेटेड टू ट्रांस्वामर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजे अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे और वीडियो आपके सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजे तो गैस बिनारू के आज के टॉपिक के और आप बढ़ते हैं गईस इधर आप देख सकते हो यह सबी कोशन्स नंना इंट्रिव्यू में बहुत बार पूछा जाता हैं इसलिए मैं यह सबी कोशन्स आ आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं और आंसर्स भी मैं आप लोग को साथ शेयर करूंग आगे इधर आप देख सकते हो questions which are asked in interview interview में यह 10 questions बहुत बार पूचा जाता है इधर आप देख सकते हो पहला question है what is the transformer फिर second question है what are the types of losses in the transformer और third question है what happens if we give DC supplied to the transformer और fourth question है name the transformer which is located in cities or area fifth question है how to reduce 80 current losses in the transformer यसे और भी बहुत सारे questions है आगे मैं सभी questions के answers आप लोगों के साथ शेर करूँगा question number one what is the transformer इधर आप देख सकते हो दोस्तों answer एक question आप लोगों को मालूम है पिर भी बहुत बार interview में एक question पहले पूचा जाता है अगर आपका interesting subject है transformer आप बोलोगे तो transformer के बारे में आप लोगों को जरूर पूचेगा what is transformer तो यह भी जो है एक important question है तो आप देख सकते हो दोस्तों इसका जवाब है the transformer is a device with no rotating parts transformer में जो हैना कोई भी rotating parts नहीं रहते है the transformer is used in various places transformer जो है ना आर जगा यूज क्या ज़ता है generating stations में substations में schools में और equipments में device में आर जगा जो है ना transformer यूज क्या ज़ता है either step down करने के लिए या फिर step up करने के लिए the function of transformer is to transfer power from one circuit to another circuit without changing frequency and power दोस्तों transformer क्या करेगा power को transfer करेगा from one circuit to another circuit और दोस्तों transformer जो हैना step up भी करेगा voltage को और step down भी करेगा transformer का function यही है और without changing frequency and power यह चीज जो हैना ज़रूर याद रखिए अर बार interview में भी जो हैना पूचा जाता है transformer में कौन सा parameter जो हैना same रहेगा आप जो हैना frequency and power बोलकर जो हैना answer दे दीजिए चले गाई सब हम देखते हैं second question second question है what are the types of losses in the transformer यह भी question जो हैना अर बार interview में जो हैना पूचा जाता है आप बोलिए the types of losses in the transformer आर copper loss का और एक नामे variable loss और उसको winding loss भी बोला जाता है और second loss आएगा iron loss iron loss को जो हैना core loss भी बोला जाता है और constant loss भी बोला जाता है दुस्तो iron losses में भी जो हैना और दो प्रकार के एक है 80 current loss और एक है hysteresis loss तो कैसे रहे losses in the transformer जब भी कोई भी placements में जो हैना what are the types of losses in the transformer आपको पूचा जाता है तो आप जो हैना यह जवाब दे दीजिए transformer में जो हैना दो losses रहते हैं एक है iron loss और दूसरा है copper loss अब हम देखते हैं third question third question है what happens if we give DC supply to the transformer हम सबी को मालूम है कि transformer जो हैना AC supply में work करता है अगर हम DC supply transformer को देंगे तो transformer क्या operate करेगा या नहीं तो कैसे भी question जो हैना बहुत बार interview में पूचा जा चुका है इदर आप देख सकते हो इसका भी जवाब है इदर we all know that transformer works only on AC supply because when we give AC supply to the transformer alternating flux is produced whereas if we give DC supply to the transformer then it produces steady flux due to the steady flux the transformer draw heavy current because of no back EMF and low resistance then the winding of transformer will burn तो guys transformer work करने के लिए alternating flux required है अगर हम DC supply connect करेंगे तो steady flux constant flux generate होगा इसलिए उदर back EMF reduce नहीं होगा और current heavy draw करेगा transformer heavy current draw करेगा और resistance भी बहुत low रहेगा इससे transformer के अंदर winding रहेगा वो burn हो सकता है guys यहरा third question guys अब हम देखते है fourth question fourth question है name the transformer which is located in cities और area जो transformer आपके गर के पास रहता है उसका नाम क्या है ओ जो आपके placements में भी जो आप पूझा जा सकता है तो guys आप जवाब दीजिए the transformer which is located in the cities is called distribution transformer इसे जो आपके गर के पास रहता है इसका function क्या है इदर आप देखिए the function of distribution transformer is to step down the voltage from 11 kv to 440 volts जो एना step down transformer है वो step down करेगा voltage को from 11 kv to 440 volts तो guys जब भी एक question पूझा जाता है ना interview में आप जो आणसर दीजिए distribution transformer guys अब हम देखते है फिफ्ट कोशन फिफ्ट कोशन है how to reduce eddy current losses in the transformer the eddy current losses in the transformer can be reduced by using thin lamination यह भी question जो ना अर बार interview में पूझा जाता है तो guys जब भी आपको एक question आएगा तो जवाब दीजिए eddy current losses जो एना केसे reduce किया जाता है by using thin lamination तो किसी दर आप देख सकते हो लामिनेशन अगर हम thin lamination use करेंगे core को manufacture करने के लिए तब जो एना हम eddy current losses को reduce कर सकते है अब हम देखते है फिफ्ट कोशन six question है how to reduce esteresis losses in the transformer तो guys esteresis losses in the transformer can be reduced by using high grade material अगर हम good quality के material use करेंगे core को manufacture करने के लिए तब जो ना हम आसानी से esteresis losses को reduce कर सकते है तो guys ये भी question जो ना अर बार interview में पूचा जाता है तो ये भी जो ना आप पढ़ लिजी अच्छी तरह से जो ना याद रगली जी guys अपम देखते है सवेंथ कोशन सवेंथ कोशन है what is difference between core type and shell type transformer तो guys इदर आप देख सकते हो the difference between core type and shell type transformer is that in the core type transformer primary and secondary windings are placed on different limbs whereas in shell type transformer the primary and secondary windings are placed in one limb तो guys इदर आप देख सकते हो core core में जो ना वर्टिकल पोशन को जो ना लिम्ब बोलते है इदर आप देखिए core type construction और shell type construction core type में जो ना दो लिम्ब है एक और एक एक रही बास shell type में जो ना तीन लिम्ब है एक दो तीन इदर आप देखिए जब transformer में the core type transformer primary and secondary windings are placed in different limbs इदर आप देखिए core type में primary winding और secondary winding जो ना different limbs में जो ना प्लेस किया जा चुका है whereas in shell type transformer primary and secondary winding जो ना एकी limb के उपर जो ना प्लेस किया जा चुका है यह दोस्तो दोनमें difference और भी बहुँ सारे difference है नेकिन यह जो ना main difference है between core type and shell type transformer guys अब हम देखते है eighth question, eighth question है how to identify which is primary and secondary winding in the transformer तो guys primary winding और secondary winding आप transformer को without connecting load और supply के भिना आप नहीं बोल सकते है यह primary और यह secondary इदर आप देखिए we can't say this is primary और this is secondary by seeing transformer without connecting और सब supply and load always remember that the side where we connect the supply is called primary winding and the side where we connect the load is called secondary winding तो guys यह याद रखिए जिस side में हम load को connect करते है वो secondary side है और जिस side में हम जो ना supply को देते है ना वो primary side है तो guys इसी तरह से जो ना हम identify कर सकते है यह primary और यह secondary अब हम देखते है ninth question ninth question है what are the main parts using transformer transformer के अंदर main parts क्या क्या है तो guys यह भी question जो ना बहुत बार interview में पूचा जा चुका है आप भी जो ना इस question को याद से पढ़िए तो guys इस ज़र आप देख सकते हो जवाब है इसका the main parts of the transformer are core winding conservator relay and breather इस अभी जो ना main parts है guys अब हम देखते last question last question है name the parameters which are the same in the transformer while stepping up or down the voltage तो guys मैंने इसका जवाब जो ना पहले ही आप लोगो को दे दिया है transformer में जो ना कौन सा parameter same रहेगा अगर हम transformer का operation करेंगे तो कौन सा parameter same रहेगा यह question भी जो ना अर बर interview में compulsory पूचा जाता है तो guys इसका जवाब है the parameters which does not change are frequency and power frequency and power जो ना same रहेगा मेशा सिफ voltage और current जो ना चेंज होगा अगर हम कोई भी transformer के त्रू आपरेशन करेंगे guys यह रहे total 10 questions which are asked in interview repeatedly guys यह से ही interesting videos देखने के लिए आमरे चैनल को जो ना subscribe कीजे आगे जो ना मैं एसे ही videos upload करने वाला हूँ और various topics के ओपर आगे जो ना मैं DC motors के बारे में upload करूँगा AC motors के बारे में power system के बारे में EPG के बारे में और भी बहुत सरे topics के ओपर electrical interview questions जो ना मैं आगे लाने वाला हूँ तो guys मेरे चैनल को जो ना subscribe कीजे इधर आप देख सकते जो जो नेक्स्ट वीडियो electrical interview questions and answers related to DC motor जल्दी मैं ये वीडियो जो ना upload करने वाला हूँ guys ये वीडियो आपको पसंद आतो आपके सारे friends के साथ जो ना share कीजे thank you for watching this video have a great day